दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। Realme के दो और डिवाइस में Android 11 की अपडेट आ चुकी है और आज के इस वीडियो में हम इन्हीं अपडेट्स के बारे में बात करेंगे कि ये अपडेट आपको कब तक मिलेगी, अगर आप Android 10 पे हैं तो कैसे मिलेगी और Android 11 यूजर्स को कब तक मिलेगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि वो डिवाइस कौन कौन से हैं। तो दोनों ही डिवाइस Realme के प्रो वर्जन है, X7 Pro और X2 Pro। तो यहाँ पर X2 Pro और X7 Pro में Android 11 की नई अपडेट आई है। तो चलिए डिटेल्स में जानते हैं इन्हीं अपडेट्स के बारे में और आप इस वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा कमेंट में कुछ भी लिखने से पहले। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं realme X2 Pro के बारे में। तो दोस्तों realme X2 Pro में दो अपडेट अभी आ रहे हैं। जो यूजर्स Android 10 पे हैं उनके लिए एक आ रही है और Android 11 पे जो यूजर्स हैं उनके लिए आ रही है। तो Android 10 पे जो यूजर्स C37 पे है उनके लिए C38 की अपडेट आ रही है और अगर आप C38 पे आ जाते हैं उसके बाद आपको F11 Android 11 की स्टेबल जो है वर्जन वो आपको मिलेगी। यानी कि C38 पे आप जाइए और उसके बाद F11 के अपडेट का इंतज़ार करिए, स्टेबल वाली आपको मिलेगी। अब बात करते हैं यहाँ पे जो अपडेट आपको मिलेगी वो कितने एमबी की होगी। तो दोस्तों देखिए 180 एमबी की वैसे अपडेट आपको C38 मिलेगी। अगर उसे अपडेट कर लेते हैं तो साढ़े तीन जी बी की अपडेट मिलेगी F11 जो कि Android 11 की होगी स्टेबल अपडेट। वहीं पे बात करें जो यूजर्स Android 11 पे हैं उनको इस अपडेट में क्या मिलेगा, तो इसमें जो है आपके जो बग्स होंगे उसको फिक्स किए गए हैं और सिस्टम के स्टेबिलिटी और डिवाइस के परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया गया है। लेकिन वो अपडेट जो है आपको कम एम बी की छः सौ एम बी के आसपास की मिलेगी, जबकि जो यूजर्स Android 10 पे है उनको साढ़े तीन जी बी की अपडेट मिलेगी। अब चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं realme X7 Pro की। तो realme X7 Pro में भी Android 11 के स्टेबल अपडेट ही दी जा रहे हैं और अगर यहाँ पे बात करें अपडेट वर्जन की तो c.03 आपको अपडेट वर्जन मिलेंगे। अब इसमें आपको देखने को क्या-क्या मिलेगा, तो देखिए दोस्तों जो लोग अभी Android 11 पे है ना उनको 660 एमबी की c.03 update version मिलेगी। और वहीं पे बात करें दोस्तों जो लोग Android 10 पे हैं उनकी, तो उन्हें जो है साढ़े तीन जी बी की अपडेट मिलेगी। चेंज लॉग की बात करें तो यहाँ पर सिस्टम के सिक्योरिटी को इन्हेंस किया गया है और सेटिंग्स में अगर आप सेटिंग्स ऐप को खोलते थे तो वहाँ पर क्रैशिंग इशू कभी-कभी देखने को मिलती थी, जिसको यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। वहीं पे दोस्तों अगर हम बात करें तो कुछ क्लोन्ड ऐप के आइकॉन आपको होम स्क्रीन पर दिखाई नहीं देते थे, तो इसको भी फिक्स कर दिया गया है। वहीं पे सेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पर कभी-कभी वॉल्यूम बार जो है आपको दिखाई नहीं देता था वॉल्यूम बटन प्रेस करने के बाद, तो इसको यहाँ पर फिक्स किया है। और साथ ही साथ जो है कभी-कभी आपका फेस जो है, फेस लॉक अगर आपने लगाया है तो वो कभी-कभी जो है रीड नहीं कर पाता था, तो इसको यहाँ पर फिक्स किया है Realme ने। अभी साउंड सेटिंग बटन्स जो है ओवरलैप करती थी, तो इसको भी यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। और यहाँ पे अगर हम बात करें कि होम स्क्रीन पे कोई फोल्डर को ड्रैग करते थे तो वो सही तरीके से दिखाई नहीं देती थी, तो इसको भी यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। वहीं पे दोस्तों बात करते हैं अगर कैमरा की, तो कैमरा में भी बड़े चेंजेस किए गए हैं। फ्रंट कैमरा के नाइट मोड के ब्राइटनेस को यहाँ पर ऑप्टिमाइज किया गया है और कभी-कभी कैमरा व्यू फाइंडर को अगर आप यहाँ पे यूज़ करते थे तो यहाँ पर फ्लैशिंग स्क्रीन की इशू थी, इसको भी फिक्स कर दिया गया है। अल्ट्रा वाइड एंगल में लेवल टेक्स्ट की इशू को यहाँ पर फिक्स किया है Realme ने। और वहीं पे दोस्तों बात करें कुछ और चेंजेस की, तो यहाँ पर फोटोज़ में कुछ चेंजेस किए गए हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। फोटो में जो है लोडिंग इशू आ रही थी, इसको यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। तो ओवरऑल बग्स जो है बहुत सारे फिक्स किए गए हैं और यही कारण है कि इसे स्टेबल के तौर पर भी रिलीज़ किया गया है। तो आपको ये अपडेट आने वाले दो से तीन दिनों में मिलेंगे, क्योंकि अपडेट जो है वो सात से आठ दिन पहले रोल आउट की गई थी, लेकिन पुराने वाले बिल्ड वर्जन को यहाँ पे नहीं दिया जा रहा है। एक नई बिल्ड वर्जन आपको देखने को मिलेगी और यही कारण है कि अपडेट आने में इतना डिले हुआ है। तो आने वाले तीन से चार दिनों में यूं समझिए आपके सात दिन पहले अपडेट नहीं आई थी, अपडेट आज रोल आउट की गई है, तो बैचेज वाइज आने की वजह से हो सकता है दो चार पाँच दिन आपको लग जाए, लेकिन आज जो है काफ़ी यूजर्स को मिले हैं, तो थोड़ा सा आप इंतजार करेंगे। रेगुलरली आप सॉफ्टवेयर अपडेट सेक्शन को चेक करते रहिएगा। आपको X7 Pro और X2 Pro में ये वाला अपडेट मिला या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। और अगर ये अपडेट मिल चुका है तो कैसा है आपके डिवाइस का परफॉर्मेंस, ये भी बताएंगे कमेंट सेक्शन में। आज के वीडियो में इतना ही। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। किसी भी हेल्प के लिए कमेंट सेक्शन या फिर टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगी। लेकिन हम मिलेंगे आपसे किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, थैंक यू।